दुनिया का 27 वीजदी चाय का उत्पादन भारत में होता है और 11 प्रतिशत चाय का उपभोग भी भारत में ही होता है। इसके लिए आर्ध जलवायू उप्युक्त होती है जहां तापमान 20 डिग्री सेंटीग्रेड से 30 डिग्री सेंटीग्रेड तक उत्तम बाना जाता है। इसकी पौध बीज वा कटिंग दोनों से तयार की जा सकती है। अगर आप कटिंग से पौधा तयार करते हैं तो कुछ इस तरह से करें। इसकी कटिंग को लगाने से पहले 24 घंटे तक गरम पानी में डालें। इसके बाद इसे निकाल कर छाया में डालें। हलकी नम भूमी में इसकी कटिंग को लगाएं। खाद व उर्वरक नाइट्रोजन 90-120 किलो, सिंगल सुपर फासफेट 90 किलो, पोटाश 90 किलो की आवशक्ता होती है प्रति एकड के हिसाब से। अब बात करते हैं इसकी तुडाई की। जब कोपल में दो पत्ते हो या फिर एक कली बन जाए और जब तक वो नर्म हो उसे तभी तोड़ने हैं।